नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे महागठबंधन और एक तरह से कहें कि एनडीए के बारे में, क्योंकि पिछले दिनों जो उपचुनाव के परिणाम आए हैं उसके बाद से जो है विश्लेषण आने शुरू हो गए। आंकड़े जो बताते हैं उसके अनुसार अगर हम माने तो अगर महागठबंधन एक साथ होती तब भी वो नीतीश कुमार या फिर कह लें कि एनडीए को नहीं हरा पाती। बिहार विधानसभा की दो सीटों पर हुए उपचुनाव का परिणाम घोषित हो गया है। दोनों ही सीटों पर जदयू अपनी सीट बचाने में कामयाब रही है। ऐसे में अब यह कहा जा रहा है कि बिहार में अभी भी लोगों के मन में जदयू पहली पसंद के रूप में है। हालाँकि अभी भी लोगों को किसी दूसरी पार्टी पर भरोसा नहीं हुआ है। इस उपचुनाव में महागठबंधन जहां बिखरी हुई थी तो वहीं इसका फायदा बिहार एनडीए को साफ तौर पर मिला। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी आंकड़े के अनुसार वह इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि कांग्रेस और आरजेडी अगर एक साथ रहकर महागठबंधन की शक्ल में भी होते तब भी नीतीश कुमार उस पर भारी पड़ते। विधानसभा उपचुनाव में राजद और कांग्रेस ने भले ही अलग अलग चुनाव लड़ा हो, लेकिन यह दोनों राजनीतिक दल महागठबंधन के तौर पर भी अगर नीतीश को चुनौती देते तो दोनों दलों को मिले वोट प्रतिशत पर का आंकड़ा जो है नीतीश या फिर एनडीए गठबंधन को मिले वोट के सामने नहीं टिक पाते। वहीं विधानसभा उपचुनाव में राजद के उम्मीदवार को चालीस दशमलव सात प्रतिशत मत मिले तो वहीं जदयू के उम्मीदवार को जो है छियालीस दशमलव दो प्रतिशत मत मिले हैं। दोनों दलों के बीच के वोट का लगभग जो है पाँच दशमलव फाइव जीरो फीसदी वोट प्रतिशत का अंतर रहा। कांग्रेस से महागठबंधन से अलग होकर अकेले चुनाव मैदान में उतरी थी और इसके उम्मीदवार को तीन दशमलव जीरो सिक्स फीसदी वोट हासिल हुए। अगर राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस के उम्मीदवार को मिले वोट का को अगर हम एक साथ कर दें तो भी जो है जदयू उम्मीदवार को मिले मतों से कम होगा। आरजेडी और कांग्रेस अगर एक साथ चुनाव मैदान में होती तो यह आंकड़ा जो है चौवालीस फीसदी के ऊपर नहीं जाता। जाहिर है नीतीश कुमार के सामने ना तो आरजेडी और कांग्रेस अकेले टिक पाए और ना ही महागठबंधन के रूप में भी वह नीतीश से पार पार पाते। हालाँकि जदयू के उम्मीदवार के मिले वोट एनडीए के आधार पर है। एनडीए में कुल पाँच दल शामिल हैं, जिसमें जदयू के अलावा बीजेपी, हम, वीआईपी और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी भी शामिल है। जाहिर है एनडीए की एकजुटता और बड़े आकार के नीतीश के उम्मीदवारों को जो है बेड़ा पार कर दिया। वहीं दूसरी तरफ महागठबंधन बिखरा हुआ था, इसका खामियाजा भी आरजेडी को उठाना पड़ा। चिराग अपने संसदीय क्षेत्र यानी कि अपने विधानसभा जो क्षेत्र उनका तारापुर में अपने कैंडिडेट को जिताने के लिए कड़ी मेहनत की, लेकिन उनकी मंशा पर यहाँ भी वोटरों ने पानी फेर दिया। चिराग के कैंडिडेट को तारापुर में केवल तिरपन सौ पचास मत मिले, जबकि 2020 के विधानसभा चुनाव में लोजपा उम्मीदवार को यही जो अभी वर्तमान उपचुनाव में जो जिनको सीट मिला था मीना देवी को, उन्हें जो है पिछली बार ग्यारह हज़ार दो सौ चौंसठ वोट मिले थे। साल भर के अंदर ही चिराग पासवान को भारी झटका लगा। पिछले साल के मुकाबले इस बार उनसठ 114 वोट जो है उन्हें कम मिले हैं। तारापुर में कांग्रेस के कैंडिडेट राजेश मिश्रा महज पैंतीस सौ सत्तर वोट से ही संतोष करना पड़ा। तो इस तरह से कहना कि दोनों ही सीटों पर जदयू कब्जा बरकरार रखी है। अगर हम वोट प्रतिशत के हिसाब से भी अगर हम बात कर लें तो इन दोनों वोट प्रतिशत के हिसाब से भी जदयू जो है अगर महागठबंधन एक साथ होती तब भी नीतीश कुमार के कैंडिडेट को नहीं हरा पाती। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी आंकड़े तो फिलहाल यही बताते हैं, लेकिन अभी जो स्थिति है उसमें चिराग पासवान और कांग्रेस दोनों को काम करने की ज़रूरत है। हालांकि आरजेडी एक टक्कर की स्थिति में जदयू के साथ दिखाई दे रही है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।